तो हेलो, नमस्ते, प्रणाम, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, ठीक है। चलो, तो आज के सेशन में क्या है कि आपको पीडीएफ के लिए यहाँ पे आना है, Telegram English at the rate dean sir. अगर अब तक आप नहीं जुड़े हो तो इस चैनल पे जुड़ जाओ, और अगर आपने इस सेशन को शेयर नहीं किया है तो एक बार एक सजेशन के तौर पे, एक रिक्वेस्ट के तौर पे आप इस सेशन को शेयर जरूर कर देना, ठीक है, ताकि जो लोग अब तक नहीं जुड़े हैं वो जुड़ जाएं। आ जाओ। तो देखो, पहला वर्ड हमारे पास है निफ्टी। निफ्टी का मतलब होता है बहुत ही स्किलफुल, बहुत ही एक्यूरेट, मतलब कोई काम को ना बड़े ढंग से किया गया हो, बड़े ही अच्छे ढंग से किया गया हो, तो आप बोल सकते हो बड़ा ही निफ्टी पीस ऑफ वर्क है, मतलब वो काम बड़े अच्छे तरीके से, बड़े ही ढंग से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से किया गया है, तो that is called nifty. Part of speech इसका क्या होता है? एडजेक्टिव। एजाइल मतलब थोड़ा फुर्तीला, है ना, इस सेंस में, क्विक सेंस में, एप्ट उपयुक्त सेंस में, और प्रैक्टिकल के सेंस में आप बोल सकते हो। एंटोनिम के तौर पे बैड, इंफीरियर और अनहैंडी आप बोल सकते हो, बड़ा ही खराब ढंग से कोई काम किया गया है तो निफ्टी नहीं है वो, है ना। और कोई भी, जैसे मान लो मैंने लिखा it was a nifty arrangement, मतलब बड़ा ही ढंग का, बड़ा ही बढ़िया अरेंजमेंट था, कहीं पे आप गए थे, कहीं फंक्शन था, कहीं पार्टी थी, और बहुत ही निफ्टी अरेंजमेंट था, मतलब बहुत ही ढंग से किया गया था, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन जो है ना, ये आपके सी एच एस एल 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है कि निफ्टी का सिनोनिम्स लिखना है। देखो ऑब्नॉक्सियस, ग्रॉडी और ग्रॉस, ये तीनों एक ही सेंस में यूज होने वाले वर्ड हैं, जिनका मतलब होता है बहुत ही खराब। हालांकि ग्रॉस के कई मतलब होते हैं, जिसमें से एक मतलब और होता है ग्रॉस वेट, तो कुल वेट, है ना, ग्रॉस इनकम, लेकिन बाकी एक मतलब अनप्लीजेंट वाले सेंस में ऑब्नॉक्सियस, ग्रॉडी, ग्रॉस ये भी होता है। डैंडी दो सेंस में यूज होता है, नाउन सेंस में और एडजेक्टिव सेंस में। नाउन का मतलब कोई व्यक्ति जो अपने कपड़ों पर बहुत ज़्यादा ध्यान देता है, और एडजेक्टिव का मतलब बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। तो निफ्टी के लिए जो सही सिनोनिम्स हो पाएगा वो होगा डैंडी। समझ में आ गया आपको, ठीक है। चलो अब देखो, अब फिर एक वर्ड हमारे पास स्क्विर्म। स्क्विर्म का मतलब होता है, मैं एक शब्द में बोलूँ तो छटपटाना, तो to move around a lot making small twisting movements, समझ गए ना, छटपटाना, एकदम से इधर उधर होना, बेचैन होना। रैच अप, तो इसका मतलब होता है to increase something over a period of time, किसी चीज को बढ़ा देना, बोल के, कुछ कह के, कुछ भी। स्लैम द डोर, स्लैम का मतलब बहुत तेज से, जोर से मारना है ना, तो slam the door to rudely refuse to meet somebody और टॉक टू देम, मतलब एक तरह से दरवाजे को बहुत तेज बंद करना, इसका मतलब मना कर देना कि मुझे बात नहीं करनी है, है ना। रेटोरिक, रेटोरिक का मतलब होता है लच्छेदार भाषण, कहा जाता है ना कि बहुत बड़ी बड़ी बातें इसमें बोली गई हैं, तो स्पीच और writing that is intended to influence people, ठीक है। Stab somebody in the back, इसका मतलब होता है टू do और से समथिंग, अच्छा पूरा नहीं लिखा है, है ना, विच हार्म्स और मतलब ट्राई टू डिसीव, इस सेंस में, धोखा देने के सेंस में, that is called stab somebody in the back, है ना, धोखा देना, पीछ, मतलब एक तरह से पीठ में छुरा भोंकना, ये बोलते हैं stab somebody in the back. Rapprochement का मतलब होता है एक ऐसी स्थिति जिसमें दो देशों के बीच विवाद था बट अब वो सब कुछ खत्म हो गया, तो वो सुधरने वाली जो स्थिति होती है, तो a situation in which the relationship between two countries और groups of people becomes more friendly after a period during which they were enemies, मतलब जिस दौरान वो दुश्मन थे उसके बाद सारी स्थिति सुधर रही है, तो उस सिचुएशन को आप बोलते हो रैप्रोचमेंट, नाउन है। कमेंट बॉक्स में डिटेंट वर्ड का मतलब लिखकर बताओ, बहुत ही प्यारा वर्ड है डिटेंट। क्लियर है? चलो अब आ जाओ। देखो आपने स्क्रीन पढ़ा छटपटाना, रैच अप बढ़ा देना, है ना, स्लैम द डोर मना करना मिलने से बात करने से, रैप्रोचमेंट स्थिति सुधरने वाली जो होती है, ठीक है, रिटोरिक लच्छेदार भाषण, कॉन्स्पायर करना षड्यंत्र रचना, और stab somebody in the back का मतलब होता है धोखा देना, और रूल आउट एक तरह से खत्म करना। अब देखो कैसे लिखा गया, जो लीडरशिप है वो स्क्विर्म करती है, स्क्विर्म करती है मतलब तिलमिलाती है, इधर उधर होती है, एज जैसा कि जो गहलोत है वो इस चीज को और बढ़ा देते हैं, कॉमा कहते हैं पायलट को निकम्मा। सचिन पायलट को क्या बोलते हैं? निकम्मा बोल देते हैं। इफेक्टिवली प्रभावी ढंग से स्लैमिंग द डोर मतलब, अ, रास्ते बंद करते हुए बातचीत के, ऑन फॉर्मर, फॉर्मर मतलब पूर्व, तो former deputy chief Sachin Pilot इनके साथ, एंड रूलिंग आउट और खत्म करते हुए एनी पॉसिबिलिटी ऑफ रैप्रोचमेंट, कि जो भी संभावना है, अ, मिलने की या फिर दोस्ती की, उन सबको, कॉमा ये ऐसा करते हुए Rajasthan CM Ashok Gehlot ratchet up the rhetoric Monday, उन्होंने सोमवार को क्या कर दिया, जो वो लच्छेदार बातें बोली थी उसको क्या कर दिया और बढ़ा दिया, कॉमा कॉलिंग पायलट निकम्मा एंड नकारा, उन्होंने सचिन पायलट को निकम्मा और नकारा करार दे दिया। ही सेड, उन्होंने कहा Pilot had been conspiring, Pilot षड्यंत्र रच रहे थे to stab the party in the back, party को धोखा देने के लिए। Stab the party in the back का मतलब हो गया पार्टी से धोखा करना, ठीक है। चलो अगला है हमारे पास submerge, to go under the surface of water और liquid, to put something और make something go under the surface of water, मतलब या तो पानी के नीचे जाना, सबमर्ज कर जाना, या फिर किसी चीज को डुबो देना, तो सबमर्ज करना। कमेंट बॉक्स में इमर्ज का मतलब लिखकर बताओ, बहुत प्यारा वर्ड है इमर्ज। डिल्यूज, डिल्यूज का मतलब होता है बाढ़, ठीक है ना, डिल्यूज नाउन वर्ब दोनों सेंस में यूज होता है। एक और बात, अब देखो मान लो आपके फोन पे 45 मिस्ड कॉल्स पड़ी हुई हैं, तो आप क्या बोलोगे, डिल्यूज ऑफ मिस्ड कॉल्स, समझा। मान लो, अ, बहुत सारी शिकायतें आ चुकी हैं आपके पास, बहुत सारे कंप्लेन आ चुके हैं आपके पास, तो आप क्या बोलोगे, डिल्यूज ऑफ कंप्लेंट्स, मतलब बहुत सारी शिकायतें, बहुत सारी मिस्ड कॉल्स, ऐसे बोलोगे। तो a sudden very heavy fall of rain, एक तो ये इस सेंस में होता है, बाकी मैंने जो बताया उस सेंस में। टोल, टोल के कई मतलब होते हैं, जिसमें से एक मतलब होता है द अमाउंट ऑफ डैमेज और नंबर ऑफ डेथ्स, मरने वालों की संख्या। क्लियर। अब आ जाओ, अब देखो हमारा जो एक स्टेट है असम, वहाँ पे, अ, बाढ़ आया हुआ है, तो इस वजह से लिखा गया the floods in Assam have submerge, उसने डुबो दिया 85% of the Kaziranga national park, 85% Kaziranga national park के 85% हिस्से को, famous for its one on one horn rhinoceros, जो कि फेमस है किसके लिए, एक सींग वाले गेंडे के लिए।
एंड विथ इस बात के संग, एंड विथ दिस इस बात के संग जो साल का बाढ़ है, सेड कहा गया टू बी होने के लिए the sixth heaviest in the park's history, कि ये छठा सबसे खराब कह लो, सबसे बड़ा बाढ़ कह लो पार्क के इतिहास में। और जो डर है वो ये है कि जो एनिमल टोल है, मरने वालों की संख्या है जानवरों की, विल राइज, वो बढ़ जाएगा, है ना। तो ये ध्यान रखना, राइज एक इनट्रांजिटिव वर्ब है और रेज एक ट्रांजिटिव वर्ब है। यहाँ पे छोटी सी एक बात बताना चाहूंगा कि राइज एक इनट्रांजिटिव वर्ब है, क्लियर। तो विल राइज मतलब बढ़ जाएगा, क्लियर हो गया। आगे देखो, अब ये कल के सेशन के क्वेश्चन है। कल मैंने आपको एडिटोरियल से नहीं उठाए थे क्योंकि एडिटोरियल में ज़्यादातर वर्ड्स अब मैं देख रहा हूँ कि वो मैंने करा रखे हैं किसी ना किसी सेशन में, तो थोड़ा अच्छा नहीं लगता वापस से उन्हीं वर्ड्स को लेकर आना। फिर भी मैं कोशिश करूंगा अगर रिवीजन के तौर पे उन वर्ड्स को भी डाल दिया करूंगा। और ये मिसलेनियस वाला पार्ट जो मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ, अब मैं क्या करूंगा, प्रीवियस ईयर में जो CGL, CDS, CPO, SSC, MTS जिस भी एग्जाम में आए होंगे कुछ अच्छे वर्ड्स उठाकर आपको दे दूंगा, ठीक है। जैसे कल मैंने कराया था, अगर आपने नहीं देखा है वो सेशन तो जाके एक बार सेशन देख लो और प्लीज वीडियो को शेयर जरूर कर देना। आगे देखो, टू स्क्रैम का मतलब होता है एकदम से कहीं निकलना, कहीं भागना, है ना, कल हमने पढ़ा था। तो सिनोनिम इसके लिए हो जाएगा स्कूट, ठीक है। बाकी कन्वेन करना, आयोजित करना, है ना, कन्वेन अ मीटिंग, तो मीटिंग आयोजित करना। एरे, एरे का मतलब होता है अरेंज करना, नाउन वर्ब दोनों तरह से यूज होता है। और क्लस्टर मतलब झुंड, ग्रुप, क्लस्टर ऑफ स्टार्स, तो तारों का झुंड, इस तरह से। तो स्क्रैम के लिए सही ऑप्शन स्कूट। प्राइवी, प्राइवी कई सेंस में बताया था कल मैंने, एक सेंस ये भी है कि बहुत ही सीक्रेट, इस सेंस में बोला था। तो अगर सीक्रेट वाला सेंस है तो आप देखो अल्टीरियर, ऑब्सक्योर और कोवर्ट, ये तीनों एक सेंस में हो जाएंगे, मतलब गुप्त। जैसे तुम्हारा अल्टीरियर मोटिव क्या है, मतलब छिपा हुआ, उसमें छिपा हुआ है, ठीक है ना। ऑब्सक्योर है तो नॉट क्लियर है, नेबुलस है, धुंधला है। कोवर्ट मतलब वो भी ओपन नहीं है, तो एंटोनिम लिखना है प्राइवी का तो सही हो पाएगा पब्लिक, क्लियर है। चकल करना, दबी हुई मुस्कान से हंसना, है ना, वो पत्र पढ़ रही थी और हंस रही थी, मतलब खुल के नहीं, दबी हुई मुस्कान से। तो चकल करना, चौटल हंसना, गफो बहुत खिलखिलाकर, स्निकर, है ना, ये भी हंसने के लिए हो जाएगा। तो लेमेंट का मतलब होता है पश्चाताप करना, है ना, रोना बिलखना, तो एंटोनिम के तौर पे लेमेंट। इंसाइसिव, इंसाइसिव का मतलब होता है बहुत ही पेनिट्रेटिंग, बहुत ही शार्प, बहुत ही कीन, इस सेंस में। अगर इंसाइसिव थॉट्स है तो बहुत ही क्लियर है वो सब कुछ। तो देखो टेडियस उबाऊ, स्टोलिड का मतलब होता है बहुत बढ़िया वर्ड है स्टोलिड, नया वर्ड हो सकता है आपके लिए। तो स्टोलिड का मतलब होता है बहुत ही शांत, है ना, बहुत ही इंटरेस्ट नहीं रखने वाला, एडजेक्टिव है स्टोलिड। और डेफी का मतलब होता है इसेंट्रिक टाइप का, सनकी टाइप का। सिनोनिम्स इसका हो पाएगा कॉन्साइज, क्योंकि कॉन्साइज का मतलब होता है टू द पॉइंट, इसी वजह से हो पाएगा इंसाइसिव। जैसे इंसाइसिव थॉट्स है तो बहुत ही क्लियर है, इसी तरह टू द पॉइंट है आपके थॉट्स, कॉन्साइज है। क्वेजी, क्वेजी का मतलब होता है You are going to vomit, मतलब आप वोमिट करने वाले हो इस सेंस में, तो हो जाएगा स्क्विमिश। सिनोनिम्स लिखना हमें, बाकी ये तीनों एक ही सेंस के वर्ड है। स्मग बहुत ही कॉम्प्लेसेंट, बहुत ही धैर्य के साथ, यानी कि अनपर्टर्ब्ड, बिना डिस्टर्ब हुए, क्योंकि पर्टर्ब होता है ना डिस्टर्ब करना, पर्टर्ब्ड डिस्टर्ब्ड, तो अनपर्टर्ब्ड बिना डिस्टर्ब्ड हुए। अच्छा, ये जो तीनों वर्ड हैं ये इसके एंटोनिम भी बन सकते हैं, क्योंकि क्वेजी का एक मतलब इस सेंस में भी होता है अनईजी। अनईजी का मतलब बहुत ही नर्वस, बहुत ही एजिटेटेड, बहुत ही बेचैन, तो बहुत ही बेचैन के लिए एंटोनिम क्या हो जाएगा? अनपर्टर्ब्ड, स्मग या कॉम्प्लेसेंट। समझ में आ गया आपको आज का सेशन? चलो अब आज का ये जो क्विज है, मैं आपसे प्लीज़ एक रिक्वेस्ट करूंगा कि इन क्विज के आंसर्स जरूर किया करो, ये आपको बहुत हेल्प करने वाले हैं। अगर आप इनके आंसर्स करते हो तो ये आपके प्रैक्टिस के लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं, ठीक है। वीडियो को शेयर करना मत भूलो। कोई भी आपका कमेंट्स है, सजेशन है तो वो कमेंट बॉक्स में कर दो, मैं जब भी देखूंगा, जब भी उस पर गौर फरमाऊंगा तो आपको रिप्लाई जरूर कर, कर दूंगा, ठीक है। चलो तो आज के लिए इतना ही है, नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।